नमस्ति दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में हमारे चैनल का नाम है Farm On इस चैनल के दौरा हम आपको बताएंगे कुछ बिमारियां उसके लक्षन, परेडाम और उसके बारे में कई बातें जो आपके लिए फायदे मन रहेंगी हमारा आज का टॉपिक है हाइपर टेंशन हाइपर टेंशन क्या है? चलिए जानते हैं हाइपर टेंशन को हम हाइब ब्लेड प्रेशर भी कहते हैं हाइब ब्लेड प्रेशर यानि लगातार 120 बटे 80 mm of Hg जिसका पूरा नाम है mm of mercury से अधिक रक्त चाप होना हर तीन भारती लोगों में एक व्यक्ति को हाइब ब्लेड प्रेशर है दुनिया भर में हाइब ब्लेड प्रेशर 75 लाग लोगों की म्रत्यूगा कारण बनता है अब हम बात करते हैं इसकी कुछ सिम्टम्स यानि लक्षन हाइब ब्लेड प्रेशर के कुछ सामान लक्षन है जैसे की पहला चक्कर आना दूसरा है नाक से खूण निकलना तीसरा है धुन्दला दिखना चौता है सरदरत और पाच्वा है गवराहट अब हम बात करते हैं इसकी कुछ कॉंप्लिकेशन यानि पारिणाम की अगर हाइब ब्लेड प्रेशर के उपचार नहीं किया गया तो पहला दिल का धोरा या इस्ट्रॉक का खतरा बढ़ जाता है दूसरा एन्यूरिजम तीसरा दिस्टिक होना चौता है दूसरे अंगों पर भी असर हो सकता है हाइब ब्लेड प्रेशर के कई कारण है जैसे की पहला गती हीन जिंदगी और कसरत ना करना दूसरा नमक की मातरा खाने में जादा होना तीसरा अलकॉल और टुबाकों का इस्तिमाल करना चौता है टाइम पेना सोना आईए समझते हैं ब्लेड प्रेशर ब्लेड प्रेशर के तीन भाग होते हैं जिसमें पहला है सिस्टॉलिक दूसरा है डाइस्टॉलिक और तीसरा उसका यूनिन जिसमें वो मापा जाता है अब देखते हैं सामाने ब्लड प्रेशर और हाई ब्लड प्रेशर क्या है नॉर्मल ब्लड प्रेशर यानि 120 बटे 80 mmHg में कोई दवाई की ज़रुरत नहीं होती है दूसरा प्रेहिपरटेंसिव यानि सिस्टॉल 120 xощine और तयस्टॉल 80 xanka जिसमें दवाई की ज़रुरत नहीं होती है पर प्लड प्रेशर होने की चांस रहता है फिर है स्टेज 1 यानि सिस्टॉल जिसमें 140 x 169 और तयस्टॉल 99 इसमें दवाई की ज़रूत होती है साथ है साथ में लाइफ स्टाल में बदलाव लाना भी ज़रूरी है स्टेज टू यानि सिस्टॉल एक सो साथ से ज़ादा और डाय स्टॉल सो से ज़ादा इसमें भी दवाई की जरूत होती है और साथ में लाइफ स्टार में बदलाव लाना भी जरूरी है अब हम बात करते हैं उसकी कुछ प्रिवेंशन या नि बचाओ हाइपरटेंशन से बचने के लिए कुछ तरीके हैं जिसमें पहला है खाने में नमक की मातरा कम करना और दारू कम पीना दूसरा चर्वी वारे पदार जैसे गोस्ट की मातरा कम करना तीसरा टबैको खाना और सिगरेट पीना छोड़ना और रोजाना एक्सुसाइस करें और टाइम पर नीन करें और इस्ट्रेस कम लें हाइपरटेंशन होने पर हमेशा दवाईयां टाइम पर ले अपना ब्लड प्रेशर नियमत समय पाए और DASH डाइट पर को अपनाए हाइपरटेंशन का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट ज़रूर करें